तो दोस्तों, देर किस बात की, अब घर पे बनाइए hotel style anda curry. बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है, एकदम टेस्टी टेस्टी। तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए, अपने घर वालों को खिलाइए, रोटी पराठा चावल के साथ आप इसको भरपेट खाइए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगता है। और ऐसा ही बनाने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर मेरे वीडियो आप लोग को अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो देर किस बात की, चलिए ऐसा ही बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है अंडा। तो दस अंडा मैंने लिया है और अंडे को मैंने अच्छे से उबाल लिया है। बस दस मिनट लगता है अंडा उबालने में, बहुत ही जल्दी से उबल जाता है। और उबालते समय आपको ध्यान रखना है, थोड़ा सा नमक उसमें ज़रूर डाल दीजिएगा, उससे क्या होता है अंडा जो है फटता नहीं है। उसके बाद अंडे को मैंने उबाला था, उसके बाद छिलका निकाल के इस तरीके से हमें चाकू से हल्की हल्की कट लगा लेना है। इससे क्या होता है, जब अंडे को हम फ्राई करते हैं तो उसमें से छींटे नहीं पड़ते हैं। आप देखिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दीजिएगा ताकि इससे कलर जो है अंडा का अच्छा आ जाए। मिला दिया, आप रखते हैं साइड में। अब हमें लेना है मसाला। तो दो चम्मच मैंने ये खड़ा मसाला लिया है, आप लोग देख सकते हैं, आप कोई भी गरम मसाला ले सकते हैं। मिर्ची ले लें अपने तीखा के हिसाब से। चलिए इसको हमें पीसना है सिलपट्टे पे, आप चाहें तो मिक्सी जार में पीस सकते हैं। दो टमाटर मैंने ले लिया है कट करके, पाँच हरी मिर्च, दो गांठ लहसुन जिसका छिलका निकाल दिया है और तीन प्याज मैंने ले लिया है। ठीक है, पाव किलो प्याज है। तो चलिए यहाँ पे मैंने ले लिया है दही। तो ये छोटा पैकेट मैंने दही लिया है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा हमारा anda kari बनेगा। अब हम रखते हैं गैस पे कढ़ाई और कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। उसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा तेल, बस दो से तीन चम्मच हमें सरसों का तेल डालना है। आप जो भी तेल खाते हैं वो ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने डाल दिया इसमें लहसुन और हरी मिर्च। गैस को रखेंगे हाई फ्लेम और साथ में हम इसमें डाल देंगे प्याज। आप लोग देख सकते हैं लहसुन, प्याज, हरी मिर्च सभी चीज़ों को मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम आँच करके पका लेना है। तो यहाँ पे इसका कलर जो है आप लोग देख सकते हैं, हल्की सी कलर चेंज हो गया है। तब इसमें हम डाल देंगे टमाटर, ताकि टमाटर भी हल्की सी इसमें गल जाए। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको कवर कर देंगे। बस दो से तीन मिनट के लिए इसको कवर करके बीच बीच में चलाते रहना है ताकि जल्दी से हल्की सी गल जाए और भुना जाए। यहाँ पे एक बार मैंने चला दिया, फिर इसको कवर करेंगे और बस दो मिनट के लिए इसको भी मैंने भून लिया है। आप लोग देख सकते हैं चार से पाँच मिनट में ये भून जाएगा। उसके बाद हम इसको निकाल देंगे। गैस को यहाँ पे मैंने बंद कर दिया है। अब इसको निकाल देंगे और निकालने के बाद हमें क्या करना है, ये देखिए कढ़ाई जो है हमारा हल्का सा काला पड़ गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको फैला के रखेंगे ताकि ठंडी हो जाए। उसके बाद हम इसको पीसेंगे और कढ़ाई को हमें अच्छे से साफ़ कर लेना है। जब कढ़ाई साफ़ रहेगा तब जाके खाना जो है बहुत ही टेस्टी बनेगा। कढ़ाई हमारा साफ़ हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। मैंने आपसे पहले भी बताया, आप जो भी तेल खाते हैं वो ले सकते हैं।
यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब अंडा रेडी था तो हम तेल में डाल के इसको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए गैस को रखेंगे हाई फ्लेम और अंडे को फ्राई कर लेंगे। अंडा फ्राई करते समय ध्यान रखिएगा, गैस को हाई फ्लेम रखिएगा और अंडे को अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। आपकी मर्ज़ी हो तो अंडे को एकदम मतलब और भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इतना भी एकदम परफेक्ट है, क्योंकि इसकी जो ऊपर का हिस्सा होता है ना, ज़्यादा फ्राई करने से टाइट हो जाता है। अब देखिए जब तक अंडा फ्राई हो रहा था तब तक हम क्या करेंगे, सिलपट्टे पे इसको पीस लेते हैं। आप चाहें तो मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं। यहाँ पे मसाला भी रेडी हो गया है और अंडा भी हमारा फ्राई हो गया है। ये देखिए अंडे को निकाल देंगे और निकालने के बाद जो तेल बच गया है उसमें हम तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए तीन तेज़पात, दो सूखी लाल मिर्च और थोड़ा सा मैंने ले लिया है जीरा। आप लोग देख सकते हैं ज़्यादा जीरा हमें नहीं लेना है, तो बस थोड़ा सा मैंने जीरा डाल दिया है, दो चुटकी भर। हल्की सी कलर चेंज होने तक भून लेंगे। तो अब दोस्तों इसको हल्की सी इस तरीके से चला दे ताकि ऊपर नीचे हो जाए और इसका कलर जो है हल्की सी चेंज हो जाए। तो यहाँ पे कलर हो गया है चेंज, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद हम डाल देंगे मसाला जो मैंने सिलपट्टे पे पीसा था। आप चाहें तो मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन आप लोग तो जानते हैं मिक्सी जार गांव में अक्सर नहीं होता है, बहुत लोगों के घर होता है, बहुत लोगों के घर नहीं होता है। तो इसलिए हमारे देहात में ज़्यादा अक्सर सिलपट्टे पे ही पीस के बनाते हैं, ठीक है। सिलपट्टे का बहुत ही टेस्टी होता है। यहाँ पे मैंने डाल दिया है मसालों को जो मैंने पीसा हुआ था, सभी मसालों को मैंने डाल दिया है। जो गरम मसाला मिर्ची दिखाया था वो भी मैंने डाल दिया इसमें। सभी मसालों को डाल दिया है। थोड़ा सा पानी मैंने डाल दिया, हल्दी पाउडर डाल देंगे और यहीं पे हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। और ये देखिए मैंने डाल दिया इसमें आधी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च है तो डालिए, नहीं तो कोई बात नहीं, लेकिन काश्मीरी लाल मिर्च से थोड़ा इसका कलर अच्छा आता है। कवर कर दिया मैंने दो मिनट के लिए इसको हम इस तरीके से कवर करके छोड़ के बीच बीच में चलाते हुए भून लेना है। उसके बाद जब समझिए मसालों में से तेल छोड़ना शुरू हो जाए, उसके बाद आप डाल दीजिएगा इसमें दही। दही डालने के बाद अच्छे से इसको मिलाते रहिएगा। आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से मैंने दहियों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और गैस को यहाँ पे रखेंगे एकदम मीडियम, हाई फ्लेम बिल्कुल मत रखिएगा। दही डालते समय ध्यान रखिएगा कि गैस तेज़ ना हो, ठीक है। यहाँ पे मैंने देखिए कितने अच्छे से भून लिया है। ये देखिए कढ़ाई में से मसाला जो है छोड़ना शुरू हो गया है, बिल्कुल नहीं पकड़ रहा है, तो समझिए बहुत ही अच्छे से भुना गया है। उसके बाद डाल दीजिएगा इसमें पानी, बस थोड़ा सा पहले डालिएगा, अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा और मैंने डाल दिया पानी। अब इसमें हम डाल देंगे अंडा। तो जो अंडा मैंने फ्राई करके रखा हुआ था ना, अंडा इसमें डाल देंगे। ये देखिए अंडे को तो मैंने डाल दिया। अब इसमें हम क्या करेंगे, हल्की सी मिला देंगे। आप चाहें तो इतना पे ही रख सकते हैं, लेकिन हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा और पानी ग्रेवी के लिए। आप अपने हिसाब से रखिएगा दोस्तों, हम अपने हिसाब से रखेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा और मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा हमें पतला बनाना है। वैसे ही हम जब इसको पकाएंगे तो थोड़ा और गाढ़ा हो ही जाएगा, लेकिन घर खाने के लिए है तो थोड़ा सा सालन लगाना ही पड़ेगा। आप ग्रेवी बोलें या सालन बोलें, आप अपने <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पानी भी मैंने डाल दिया। अब सभी चीज़ों को डाल दिया, अब कवर करेंगे और 10 मिनट के लिए मैंने इसको पका लिया है। आप चाहें तो इसमें धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं, है तो डालिए, नहीं तो कोई बात नहीं है। हमारे गांव देहात में अक्सर नहीं मिलता है दोस्तों, इसलिए हम लोग अक्सर नहीं डालते हैं, बस सीजन सीजन पे मिलता है धनिया पत्ता। आप देखिए 10 मिनट बनाने के बाद मैंने इसको गर्मा गर्म सर्व किया है। आप इसको रोटी से खाइए, चावल के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और हाँ, अपने घर वालों को इस तरीके से ज़रूर बना के खिलाइए दोस्तों, सब लोग आपकी तारीफ़ करेंगे और अंगुलियाँ चाट चाट के खाएंगे। तो जी हाँ दोस्तों, ये Hotel Style anda curry बनाने का तरीका आप लोग को कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा, भूलिएगा मत। और हाँ, अगर मेरी वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे ऐसा ही बहुत ही अच्छे वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, थैंक यू।